हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग सप्लीमेंट्री रीडर में Class 10 का लेसन नंबर 1 पढ़ने वाले हैं, जिस लेसन का नाम the inventor who kept his promise इस लेसन का नाम है। इस का मतलब ये होगा कि the inventor who kept his promise, वह आविष्कारक जिसने अपने वादे को निभाया। ठीक है, तो ये जो लेसन है इसको जेम्स, अ, जेम्स रसेल ने लिखा है, जेम्स रसेल लॉवेल ने लिखा है और ये बहुत ही अच्छी लेसन है। तो चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। जो कहानी है वो यहाँ से शुरू है। ठीक है, तो चलिए देखिए। When you went, when you went to read at night, जब आप रात में पढ़ने जाते हैं, you simply press a switch, तब आप आसानी से एक स्विच को प्रेस करते हैं, दबाते हैं, एंड इलेक्ट्रिक लैंप और विद्युत का बल्ब गिव्स you light, और जो विद्युत का जो बल्ब होता है वो आपको प्रकाश दे देता है। डू यू नो, क्या आप जानते हैं, who invent, who, who invented the electric lamp, कि बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया है? नहीं पता तो चलिए आंसर जान लीजिए। He was an American, वह एक अमेरिकी नागरिक थे, नेम्ड थॉमस अल्वा एडिसन, जिनका नाम थॉमस अल्वा एडिसन था। ठीक है, even in his child Edison loved to do experiment. Edison अपने बचपन में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करना पसंद करते थे। He was fond of ask asking questions, he was fond of asking questions and he was never satisfied till he got the right answer. वह बहुत सारे प्रश्नों को पूछा करते थे एंड ही नेवर सेटिस्फाइड, और वह कभी संतुष्ट नहीं होते थे till he got the right answer. ठीक है, जिस भी, अ, मतलब आंसर को पाते थे वो उस आंसर से संतुष्ट नहीं होते थे। There are many stories about him childhood, उनके बचपन के बारे में बहुत सारी कहानियां हैं। And here are few of them, उनमें से कुछ जो कहानियां हैं वो यहाँ हैं। मतलब अब जो है ये यहाँ से उसकी कहानियाँ बताई गई हैं, एडिसन की कहानियाँ बताई गई हैं। वन डे, एक दिन, when young Edison was at school, एक दिन जब छोटा सा एडिसन स्कूल में थे, द टीचर वाज टेलिंग, जो शिक्षिका थी वो सुना रही थी, the, the children a story about birds, जो शिक्षिका थी वो बच्चों को चिड़िया के बारे में कहानी सुना रही थी। ही गॉट अप, तब जो एडिसन थे वो खड़े हो गए, एंड आस्क द टीचर, और और अध्यापिका से पूछे, madam why can not man fly like a bird. Like का मतलब होता है जैसे, और लाइक का मतलब पसंद भी करना होता है। तो एडिसन खड़ा होकर के पूछता है कि मैडम ये बताइए कि मनुष्य भी चिड़ियाओं की तरह क्यों नहीं उड़ता है।
Because man has no wings replied the teacher. तो शिक्षिका ने जवाब दिया कि क्योंकि मैन हैज़ नो विंग्स, क्योंकि मनुष्य के पंख नहीं होते हैं, इसलिए मनुष्य नहीं उड़ पाता है। The young boy thought for a moment, जो छोटा सा लड़का था वो कुछ, वो एक क्षण सोचता है। एंड अगेन आस्क हर, और उनसे फिर से दोबारा पूछता है कि but kites has, but kites have no wings, लेकिन मैडम जी पतंग के तो पंख नहीं होते हैं। एंड स्टिल, और उसके बावजूद भी we can fly them in the sky, उसके बावजूद भी हम उन्हें आकाश में उड़ाते हैं। ये कैसे हो सकता है? आप कह रही हैं कि मनुष्य इसलिए नहीं उड़ता है क्योंकि उसके पास पंख नहीं होते हैं। चलिए मैंने इस बात को मान लिया, पर पतंग के पास कहाँ पंख होते हैं, उसके बावजूद भी हम उसे आकाश में उड़ाते हैं। तब देखिए क्या होता है। ऑल अदर बॉयज लाफ्ड, अन्य जितने भी लड़के थे, अन्य बाकी सभी लड़के हंसने लगे। And the teacher lost her patience, और जो शिक्षिका थी उन्होंने अपना आपा खो दिया। शी थॉट, उन्हें ऐसा लगा या उन्होंने सोचा, the boy was stupid and naughty, जो लड़का है वो बहुत ही बदमाश और शरारती है। And, and she asked, and she asked his parents to take, to take him out of school, इसलिए उन्होंने उसके पेरेंट्स को बुलाया और कहा कि आप इस लड़के को आप स्कूल से बाहर लेकर चले जाइए। देखिए जो एडिसन था सिर्फ उसके क्वेश्चन पूछने पर उसकी मैडम जो है नाराज़ हो जाती हैं और उसके मम्मी पापा से शिकायत कर देती हैं और उसे कहती हैं कि वो उसे स्कूल से बाहर लेकर के चली जाएं। अब चलिए आगे देखते हैं। His parents took him home, उसके माता पिता उसे घर ले गए। बट they knew, लेकिन वो जानते थे दैट कि he was not a stupid boy, कि वह बुरा लड़का नहीं है। Edison was just eight year old when this happened, Edison तब सिर्फ आठ वर्ष के थे जब यह घटना हुई थी। Young Edison found in his mother he is a best teacher. Edison ने अपने माँ के रूप में एक, एक अच्छी शिक्षिका को पाया। She was, she was patient enough to answer all his questions, वो जो उनकी माँ थी उनके सभी प्रश्नों का आंसर देती थी। And with her help to guidance he made good progress, और, और उसके मतलब और उनके देखिए यहाँ पर देखिए विथ हर हेल्प, उनकी सहायता से एंड गाइडेंस और देखभाल से he made a good progress, उसकी अच्छी देखभाल हो रही थी।
He used to observe things very closely, वह बहुत सारी चीज़ों को बहुत ध्यान से देखता था। And do a lot of experiment, और उन पर बहुत सारा एक्सपेरिमेंट करता था, बहुत सारा परीक्षण करता था। Some of his experiment were silly, silly का मतलब होता है खराब या भद्दा। उसके कुछ जो एक्सपेरिमेंट थे वो ख़राब हो गए थे या भद्दे थे। But he learn a lot from them, लेकिन उनसे उसने बहुत कुछ सीखा, ठीक है। यानी जो एक्सपेरिमेंट उससे ख़राब हो जाते थे उससे भी वो कुछ ना कुछ सीखता था। वन मॉर्निंग, एक सुबह, he was watching a bird, एक सुबह वह एक चिड़िया को देख रहा था। It flew down, वह नीचे आई, टू द ग्राउंड, ज़मीन पर। वह ज़मीन पर आई। Pick up a few worms in his beak, उसने कुछ कीड़ों को अपने चोच में उठा लिया। देखिए वार्म का मतलब होता है कीड़े, ठीक है। तो उसने अपने चोच में कुछ कीड़ों को उठा लिया एंड फ्लू अवे, और वहाँ से वो उड़ गई। This gave young Edison an idea, ऐसा देख करके एडिसन के मन में एक उपाय आया, ठीक है। This gave young Edison an idea, तो ऐसा जो है, ऐसा होना देख करके एडिसन के मन में एक उपाय आया। हालांकि ये जो लिखा गया है this gave young Edison an idea, ये एक एडिसन को एक आइडिया दिया, ये कहना उतना उचित नहीं है, ठीक है। पर ये इतना लाइन ये समझाना चाहता है कि एडिसन को ऐसा देख करके कि एक चिड़िया आई और कीड़े को उठा करके अपने चोच में दबाई और दबा करके लेकर के उड़ गई, तो ऐसा देख करके एडिसन के मन में एक उपाय आया। The birds is able to fly, able का मतलब होता है योग्य या सक्षम। The bird is able to fly, चिड़िया उड़ने में सक्षम होती है, बिकॉज क्योंकि, इट ईट्स वार्म, क्योंकि यह कीड़ों को खाती है। हम्म, देखिए एडिसन के मन में खुराफात चल रहा है कि चिड़ियाएं उड़ने के लिए इसलिए योग्य होती हैं या चिड़ियाएं इसलिए उड़ने योग्य होती हैं क्योंकि वो कीड़ों को खाती हैं। मैन कैन ऑल्सो फ्लाई, आदमी भी उड़ सकता है, इफ यदि ही ईट वार्म्स, यदि वो कीड़ों को खाना शुरू कर दे तो आदमी भी उड़ सकता है। अब देखिए ये छोटा सा लड़का जो आठ साल का है, जो आगे चल करके महान एक वैज्ञानिक बना, तो ऐसे वैज्ञानिकों के बचपन की कहानी अगर आप लोग पढ़ेंगे तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वो छोटा सा लड़का देखिए कितना अभी आठ वर्ष का है, कितना दूर तक का इमेजिनेशन कर रहा है कि एक छोटी सी चिड़िया जो है कीड़ों को खाती है जिसके कारण वह उड़ जाती है। तो मनुष्य भी अगर कीड़ों को खाता है तो वह भी आकाश में उड़ सकता है। चलिए, he said to himself, ये बात जो है अपने आप से कहता है कि मनुष्य मनुष्य भी उड़ सकता है यदि वह कीड़ों को खाना शुरू कर दे। ही वांटेड, वह चाहता था, टू ट्राई He wanted to try the experiment on someone. Someone का मतलब होता है किसी पर, अ, कोई, ठीक है। ऑन समवन का मतलब होगा किसी पर। तो इसलिए वह किसी पर जो है एक्सपेरिमेंट करना चाहता था, ये देखना चाहता था कि क्या मैं किसी पर ऐसा करूँ तो वो उड़ सकता है कि नहीं। He, he catch hold of few worms, उसने कुछ जो है कीड़ों को पकड़ा, बीट देम इनटू, और उन्हें पीट दिया, into a plum and mixed it in water, और उसे पीट पीट करके, आ, मार डाला और उन्हें एक जो है, आ, पानी में जो है मिला दिया। अब देखिए, ही टुक द मिक्सचर, उसने मिक्सचर को उठा लिया, to, he took the mixture, to servant girl and said to her, वह मिक्सचर को उठा करके सर्वेंट की लड़की के पास लेकर गया, नौकर की लड़की के पास ले गया, एंड सैड, और उससे कहा, दिस इज वंडरफुल मिक्सचर। वो कहा कि दिस इज वंडरफुल मिक्सचर, ये एक, अ, ये एक जादुई मिक्सचर है, ठीक है। यहाँ पर आश्चर्य मिक्सचर नहीं होगा, ठीक है, या एक आश्चर्य से भरा हुआ घोल है, ये नहीं होगा। ये एक जादुई मिक्सचर है, ये एक जादुई घोल है। इफ यू ड्रिंक दिस, यदि तुम इसको पी लेती हो, यू कैन फ्लाई, तो तुम उड़ सकती हो, लाइक अ बर्ड, एक चिड़िए की तरह। देखिए जो लड़के का सेंस है मैं उसी तरह बना करके बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए वो जो लड़का है उस नौकरी, नौकरानी के, नौकर के लड़की के पास लेकर जाता है और उससे कहता है कि ये देखो, ये एक जादुई घोल है और यदि तुम इसको पी लोगी तो तुम एक चिड़िया की तरह उड़ना शुरू कर दोगी। Come on drink it and see, low low पी लो और पी करके देखो, तुम अभी उड़ना शुरू कर दोगी। द पुअर गर्ल, बेचारी लड़की, बिलीव्ड हिम, उसका विश्वास कर लेती है, एंड ड्रिंक द मिक्सचर, और उस मिक्सचर को पी लेती है, उस घोल को पी लेती है। वेल, हालाँकि शी डिड नॉट फ्लाई, हालाँकि वो उड़ी तो नहीं, बट शी फील एल, लेकिन वह बीमार पड़ गई, ठीक है। हालाँकि वो जो छोटी सी लड़की थी, नौकर, नौकर की जो लड़की थी, वो उड़ी तो नहीं पर वह बीमार हो गई। यंग एडिसन्स मदर, उस छोटे से एडिसन की माँ, वार्नेड हिम, उसे चेतावनी दी, ठीक है, वार्निंग का सेकंड फॉर्म वार्नेड हिम, उसे चेतावनी दी, not to do so silly experiment. Silly का मतलब अभी मैंने बताया कि भद्दा या बेकार, और सच का मतलब होता है ऐसा, ठीक है। तो उसकी मम्मी ने ऐसा, उसकी मम्मी ने चेतावनी दिया कि वह इस तरह के बेकार भद्दे एक्सपेरिमेंट, अ, न करे, ठीक है।
तो यहाँ तक दोस्तों मैं रहने दे रहा हूँ, या फिर चलिए मैं यहाँ तक बता देता हूँ। चलिए, वंस एक बार ही वेंट टू, वंस एक बार ही वेंट टू, कहाँ गया, हाँ, poultry from, from with his mother. Poultry का मतलब होता है, यहाँ देखिए, अरे जहाँ पर ढेर सारे मुर्गे होते हैं, वो जगह का नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, फार्म, ये, हाँ मुर्गी फार्म, ठीक है। तो एक बार जो है वो अपने मम्मी के साथ मुर्गी फार्म जाता है। अभी मैं ठीक से नहीं बोल पा रहा हूँ। There he saw an hen, a hen, जहाँ पर उसने एक मुर्गी को देखा, ठीक है। It was sitting on its egg, जो अपने अंडे पर बैठी हुई थी, जो अपने अंडे पर बैठी हुई थी। He asked his mother about it, तो उसने इसके बारे में पूछा कि माँ ये अंडे पर बैठी क्यों है। एंड शी आंसर्ड, तो उन्होंने जवाब दिया, the hen is hacking its egg, कि जो मुर्गी है वो अपने अंडे को से रही है। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, chickens will come out of the egg, कुछ समय के बाद, ऐसा करने के कुछ समय बाद उस अंडे से चिकन बाहर आएँगे, यानी छोटे-छोटे मुर्गी के बच्चे बाहर आएँगे, ठीक है। मुर्गी के तो बच्चे बाहर बाद में आएँगे, ये कीड़े वड़े जो है पहले आ जा रहे हैं। पढ़ाते समय यहाँ पर देखिए कीड़े बा-, बार बार आ जा रहे हैं। तो उसकी माँ कहती है कि, अ, जो है ऐसा सेने, सेने के कुछ समय बाद जो है मुर्गी के छोटे-छोटे बच्चे जो है, ये देखिए एक और आ गया, हम्म, तो मुर्गी के जो है छोटे-छोटे बच्चे उसमें से बाहर आएँगे अंडे में से। तब देखिए क्या होता है। Why can not I hatch eggs thought young Edison. तो यंग एडिसन उस छोटे से लड़के ने सोचा कि क्यों ना मैं भी अंडा सेऊं, ठीक है। <laughs> अब बताइए मुर्गियां अंडा सेती हैं तो एडिसन भी सोच रहा है कि क्यों ना मैं भी अंडा सेऊं। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, ही गॉट दर्जन एग्स, उसने एक दर्जन जो है अंडा खरीद लिया या लाया, एंड सेट ऑन देम, और उस पर बैठ गया। He got up after some time, और वह कुछ समय के बाद उस पर से उठ गया। But he did not find any chicken, उसको हालाँकि उसको कोई चिकन तो नहीं मिला, कोई मुर्गी का बच्चा तो नहीं मिला। He had only, he had only smashed the eggs on spoil his shirt, उसने जो है पूरी तरह से अंडा को कुचल पुचल दिया और उसका जो पैंट था, शर्ट था, वो पूरी तरह से ख़राब हो गया। He got a good beating, he got a good beating, उस दिन उसको अच्छा खासा पिटाई हुआ from his mother that day. उस दिन जो है उसकी माँ से अच्छा खासा उसका पिटाई हुआ, जो, जो एडिसन था अंडा सेने चला था। तो आप लोग भी अगर, अ, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं तो इस तरह के एक्सपेरिमेंट ज़रूर करना, अ, आ, चाहिए आप लोग को, क्योंकि इस तरह का एक्सपेरिमेंट करने से कुछ ना कुछ जो है ज़रूर कुछ नया सीखने को मिलेगा, और नहीं कुछ सीखने को मिला तो कम से कम इतिहास तो बनेगा। तो दोस्तों <laughs> मैं मजाक कर रहा था, यहाँ तक जो है ये मैं बस रहने दे रहा हूँ, और मुझे उम्मीद है कि the inventor who kept his promise का जो लेसन है बहुत ही मज़ा आया होगा आप लोगों को समझने में। इसका जो है वो मैं आगे के पार्ट में दे दूंगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, और किसी तरह की कोई समस्या रह गई हो तो आप प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।